गुड मॉरिंग्स वेलकम तो मई चैनल मनने टैरिस गार्डन फ्रेंड्स आज काफी टाइम के बाद मैं अपने गार्डन की सफाई कर रही थी और मैंने सोच है आप सब फ्रेंड्स के साथ में शेयर करूं और काफी अस्त व्यस्त हालत में है मेरा गार्डन और आज का सारा द कुछ सफाई बगारा भी कर लोंगी और सच जानिए बड़ी देर से मिने अपने गार्डन की जो है एक सफाई जो होती है ना बड़े अच्छे से एसे रूटीन में तो जो बाहर-बाहर से तो हम सफाई बगारा जो है वो कर देते हैं लेकिन आप सब जानते हैं कि समर का सब्सक्राइब हो जाएगी और जो निगलेक्टिट प्लांट है उनकी भी देखवाल हो जाएगी और बस यह आप देख सकते हैं फ्रेंड मेरे गार्डन की हालत कुछ ऐसे है बिक्री और सोच रही हूं कहां से शिरुआत करूं और यहां पर यह देखिए फ्रेंड्स यहां लिए बिक्राइब निकलने के करान बहुत से प्लांट खराब हो गए जैसे यह मेरा कोलियस की आप हालत देख सकते हैं फ्रेंड्स यह बहुत स्वादा सदी के कारण और दूप भी नहीं निकली और बारिश होने से यह यह जो प्लांट है वो काफी खराब हो गए यहां पर में एक अपना यह पिटूनिया प्लांट भी आपको बताऊंगी कि इस बार मेरे पिटूनिया में इतने ज्यादा दोय नहीं नहीं हुई ना जाने क्या कारण था एक कारण तो मुझे पता है कि इन में मत्तब की बिल्कुल भी जो दूप थी वो बिल्कुल भी नहीं निकली है तो शायद मोसम की वज़े से भी हो सकता है अधर्वाइस मैंने फटलाइजर तो बड़े अच्छे से अपलाई करे हुए थे और तो चलिए फ्रेंड्स आप से बाते बात में भी होती रहेंगी और दीरे-दीरे में अपने काम में लग जाती हूँ कि जा को था जाइस है अबंश के भी हो चपली है तो चलिए अच्छे से अपली हो जाइसे से अच्छे सेज़ करे दो बाता है तो खाली हो बाता है प्रेंट से हला कि यह मॉर्निंग का टाइम था और मैं कुछ टाइम के लिए फिर किचन में थोड़ा सा बीजी हो गई और उसके बाद यह देखिए फ्रेंट से मेरी चाहे रखी हुई है यह थोड़ी देर की में ब्रेक लूँगी और रिलाक्स थोड़ा सा करूँगी चाहे बीते हुए और तो फिर आप से बाते भी करती चाहूंगी कि क्या क्या मैं कर रही हूँ और फ्रेंट से हाला कि मुझे सिर्फ अपने गार्डन की सफाई ही नहीं करनी थी मुझे आप सब फ्रेंट के साथ ये भी डिसकस करना था कि जैसे ही फैब स्टार्ट होता है हमें बहुत सारे ऐसे पेंडिंग जो काम होते हैं वो करने होते हैं जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि मोसम में काफी चेंजिंग आ चुकी हुई है उसके सासत हमारे जो पर्मनेंट जो फ्लावरिंग प्लांट है चाहे वो इंडोर और ना मेंटल प्लांट है उनमें काफी वर्क करना होता है क्योंकि विंटर में तो वो रेस्ट में जा चुके होते हैं अब एक राइट टाइम आ चुका होता है कि जैसे ही हम उनकी सॉयल वगरा चेंज करें और उसके साथ साथ हम उनमें गुड़ाई वगरा भी करें और देखें कि कौन सा प्लांट है जिसकी ग्रोथ रुकी हुई है उस प्लांट को किस फटलाइजर की उसको ज़्यादा जरूरत है और बस इसी तरह कि हमें यह जो काम है यह करने होते हैं और दीरे दीरे करके बहुत सारे में ऐसे प्लांट आप दीख रहा है यह हबिसकीस का प्लांट है और इसकी भी काफी जो ग्रोथ थी हलाकि विंटर में भी यह थोड़ा हमारे यहां स्थन्ड जाद होने के कारण बिसकीस मेरे एका दुका फ्लावरिंग ही कर रहा हुथा लेकिन इसकी जो ग्रोथ थी कुछ मुझे लग रहा था कि इसके एक्चिल जो कुछ ग्रोथ में कुछ फरक आ गया हुआ है इसकी लीव में जो कलर आप देख रहे हैं इतना ग्रीन भी नहीं है तो मुझे लगा कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बर जरूर चल रही है हाला कि ये मेरे विंटर में भी बहुत जादा ग्रीन रहते हैं और जब मैंने ये प्लांट निकाला और ये आप देख सकते हैं इसकी रूट्स का क्या हालत थी फिर मैंने सोचा नहीं मैं आप सब फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करूं कि इस तरह कि हमारे बहुत सारे हमने जो होते हैं तो उन तक हम पोहुंच नहीं पाते सिवाई वाटरिंग ही हम कर रहे होते हैं तो इसलिए मैं साल में दो बार या तीन बार इनकी सफाई वगईरा जो है वो जरूर करती हूँ ताकि वह जो प्लांट है जो कार्डर में निगलेक्ट हो चुके हो थे वह बाहर निकल तो यह देखिए फ्रेंट्स आपके सामने भाविसकस का प्लांट है अब मैं इसकी मिट्टी को भी चेंज करूंगी इसमें फटलाइजर वगारा भी एपलाई करूंगी ताकि यह जो प्लांट है वह इसकी जो ग्रोथ है वह थोड़े से अच्छे से हो जाए आने वाले टाइ अलाकि मैंने पॉड़ भी रखा हुआ है मिट्टी वगारा भी रखी हुई है और फ्रेंट्स आप देख सकते हैं यह मैंने जो पॉड़ जिस पॉड़ में यह मेरा जो प्लांट था वह लगा हुआ था तो यह देखिए फ्रेंट्स उसकी रूट्स भी बिल्कुल इस में ज़रूर चेक करें कि उसका जो ड्रेनिज होल है वो भी बिल्कुल ठीक होना चाहिए यह देखिए फ्रेंट्स इबिल्कुल आप यह देख सकते हैं तो इस तरह के यह छोटे-छोटे जो काम होते हैं यह बस थोड़े से ध्यान रखने होते हैं और अब यह बिल्कुल मैंने जो पॉट आप देख रहे हैं यह बिल्कुल ही है मैंने इसको ठीक कर दिया हुआ तो अब मैं इसमें यह एक छोटा सा टुकड़ा है वो में रख दूंगी और इसी तरह से बस अपने प्लांट्स जो हैं वो में इसमें रिपोर्ट कर दूंगी और जो भी आप क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि यह बहुत यह जो हमारे बहुत सारे प्लांट्स की जो कटिंग है जब हम प्रूनिंग वगरा करते हैं तो हम उनकी कटिंग को फैंकिये मत हम उनकी कटिंग को बिल्कुल ग्रो कर सकते हैं एक में में इंपोर्टेंट जो वो इसी में ही ऐसे रहने दीजिये यह देखी जैसे मैं आपको दिखा रही हु नहीं तो अधर्वाइस आप इन को इस थारा से दूप में ज़रूर ड़नें यह आप देखने हैं यहाँ पर आपको बताती चलू यह यह किस किसम से मैंने यह काम कर रहा था यह देखिए बीच में बस इसी तरह से जब बारिश वगएरा आ जाती है तो काम हमारे इस तरह से पेंडिंग रह जाते हैं तो आप चाहिए देखे फ्रेंड्स यह मिट्टी बिल्कुल आपको लग रही है ना यह गिली है तो क्या होता है कि इस तरह से अगर आपने अपनी मिट्टी को दूप बिल्कुल अपने दूप इसको लगा दीजिए ताकि आपकी यह जो सॉइल है यह बिल्कुल फंगस फ्री हो जाए किसी किसम की कोई भी इंफेक्शन ना हो अच्छे से धूप लगयो ही अगर आप सॉइल को सॉइल अपने प्लांट्स में यूज करते हैं तो वह बड़ी अच मिश्किल से थोड़ी-थोड़ी मिट्टीकों में सुखा के इस तरह से करती थी तो आप भी अपनी धूप अच्छी निकल रही है तो आप भी अपनी स्वाइल को अच्छे से धूप लगा दीजिए फ्रेंट्स अपने गार्डन की सफाई कर दिया और इस सफाई को करने में मुरा दो दिन का समय लगा है और पॉट्स को मैंने उनको उनकी जगह पर ही अरेंज कर दिया कुछ खास ज्यादा मैंने चेंजिंग नहीं करी है विकॉज यह मैं काम दीरे दीरे ही करूंगी और अब भी यह देखी सकते हैं काफी प्लांट्स जो हैं वो हलके भी हो गए हैं और सच बता मुझे काफी सैटिस्फेक्शन भी मिली है क्योंकि काफी टाइम से मैंने प्लांट्स की तरफ ध्यान भी नहीं दिया हुआ था और दीरे दीरे जो नेगलेक्टी प्लांट्स वो सारे निकाले मैंने उनकी कुछ की रिपोर्टिंग करनी थी और कुछ की मैंने स्वाइल वगएरा ही सिंपल थोड़ी सी चेंज करी या कुछ की इसको गुड़ाई की जरूरत इसको गुड़ाई भी करी और इसी दोरान पानी और पानी से मैंने जितने भी प्लांट से उनको अच्छी तरह से वाश कर दिया क्यूंकि बड़े डस्ट डस्ट उनके उपर आ गई हुई थी और फाइलली अब यह प्लांट जो है वो देखने में थोड़े से खीक भी लग रहे हैं और काफी से मैंने इनको डीप जो कहते ह सफाई जो होती है वो मैंने करिया और अब मुझे बड़ी राहत से मिली है तो इसलिए जैसे ही मौसम चेंज होता है या कहले जैसे समर अब आ चुकी हुई है तो आप भी अपने गार्डन में यह जुरूरी चो काम होते हैं वो जुरूर करने चाहिए और आप भी कर सकते है और आशा करते हूँ आज का आपको यह टोपिक अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो डू लाइक शियर कमेंट और सब्सक्राइब मैं चैनल थेंक यू फ्रेंड स्टे ब्लेस्ट और बाई